Welcome friends to my YouTube channel ArshGyan. आज का हमारा टॉपिक है SNAKE BITE. इस टॉपिक में हम देखेंगे कि सांप क्यों काटता है, कौन-कौन से ऐसे स्थान है जहाँ पर सांप काट सकता है, भारत के पाँच सबसे जहरीले सांप कौन से हैं, उनमें कौन सा वेनम पाया जाता है और वो बॉडी पर किस तरीके से इफेक्ट करता है, antivenin कैसे बनाया जाता है, सांप काट लेता है तब क्या करें और क्या ना करें। video शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। SNAKE BITE, सांपों के काटने की सबसे अधिक संभावना तब होती है जब उन्हें खतरा महसूस होता है, उकसाया जाता है या बचने का कोई साधन नहीं होता। रिस्क फैक्टर प्लेसेस, कौन-कौन से ऐसे स्थान हैं जहां पर सांपों को काटने की ज़्यादा संभावना है? फार्मिंग, खेती करते समय, फॉरेस्ट्री और कंस्ट्रक्शन, हंटर्स, शिकार करते समय, फिशरमैन, मछली पकड़ते हुए। snake स्पाइसेस, सांपों की प्रजातियां। दुनिया में लगभग उनतीस सौ प्रजातियां हैं जिनका आकार दस सेंटीमीटर से लेकर सेवन पॉइंट सिक्स मीटर, लगभग पच्चीस फीट तक होता है। सांपों की केवल दो सौ पचास प्रजातियां ही मनुष्य को मारने में सक्षम है। अधिकांश प्रजातियां विषहीन होती हैं। जिन सांपों के पास विष होता है या वेनम होता है वे आत्मरक्षा के बजाय मुख्य रूप से शिकार को मारने और वश करने में इसका उपयोग करते हैं। इंडियन स्पाइसेस, भारत में सांपों की प्रजातियां। भारत में दो सौ सोलह प्रजातियों की पहचान की जा चुकी है, जिनमें से लगभग बावन जहरीले माने गए हैं। जहरीले सांप निकलने वाले जहर के आधार पर चार परिवारों के होते हैं: न्यूरोटॉक्सिस, हीमोटॉक्सिक, मायोटॉक्सिक और साइटोटॉक्सिक। नॉन पॉइजन्स snake और poisons snake. Non poison snake venom inject करने के लिए नुकीले दांत नहीं होते, जैसे कि ये, और पॉइजन्स snake वेनम इंजेक्ट करने के लिए नुकीले दांत होते हैं ये। Five dangerously poison snake in India. Bharat में पाए जाने वाले पांच सबसे जहरीले सांप: king cobra, common cobra, common krait, Russell viper और साई स्केल्ड वाइपर। इन्हें हम अभी आगे एक एक करके देखेंगे। मोस्ट कॉमन पॉइजन snake जो भारत में पाया जाता है वो है कॉमन कैरेट। पहले था हमारा किंग कोबरा, ये किंग कोबरा है। सेकंड पर है कॉमन कोबरा, थर्ड है हमारा common krait, fourth Russell viper और पांचवा जहरीला सांप है हमारा साई स्केल्ड वाइपर। वेनम, जहर। जहर क्या होता है? वेनम एक ऐसा जहर है जो एक जीव दूसरे जीव में इंजेक्ट करता है। सांपों में जहर संशोधित लार होती है। सांप काटकर जहर को इंजेक्ट करता है। जहर प्रोटीन और एंजाइम का एक जटिल मिश्रण है जो सिर के पीछे एक संशोधित लाल ग्रंथि में जमा होता है।
वेनम में कम से कम 90 प्रतिशत प्रोटीन होता है और अधिकांश प्रोटीन एंजाइम होते हैं। लगभग 25 विभिन्न प्रकार के एंजाइम होते हैं। जहर में पाचक एंजाइम होते हैं जो शिकार को निगलने से पहले ही काम करना शुरू कर देते हैं। न्यूरोटॉक्सिन वेनम, न्यूरोटॉक्सिन वेनम जो हमने चार वेनम दे, देखे थे जिनके आधार पर सांपों की प्रजातियां भारत में पाई जाती हैं, उसमें पहला है हमारा न्यूरोटॉक्सिन वेनम। ये नर्वस सिस्टम को प्रभावित करता है और न्यूरोटॉक्सिक बाइट्स सबसे घातक होते हैं, पक्षाघात और श्वसन संकट का कारण बनते हैं। सांप के आकार के आधार पर वेनम का इंजेक्ट होने के तुरंत बाद मृत्यु हो जाती है। ये डिपेंड करता है कि सांप का आकार क्या है। कोबरा और कैरेट न्यूरोटॉक्सिक वेनम जो होता है वो कोबरा और कैरेट में पाया जाता है। हीमोटॉक्सिक वेनम, ये हीमोटॉक्सिक वेनम ब्लड और ऑर्गन्स को प्रभावित करता है जिससे शरीर में सूजन हो जाती है। हीमोटॉक्सिक बाइट से सबसे अधिक दर्द होता है क्योंकि सांस लेने में दर्द होता है और टिश्यूज़ मरना शुरू हो जाते हैं। हीमोटॉक्सिक वेनम रसल वाइपर में, साइस्केल्ड वाइपर में और पिट वाइपर्स में पाया जाता है। Myotoxic venom, myotoxic venom muscular necrosis का कारण बनता है, जैसे जीभ का गाढ़ा होना, गला सूखना, प्यास लगना, मांसपेशियों में ऐंठन और मरोड़ इसके लक्षण हैं। चलने फिरने में तेज दर्द के साथ साथ जबड़े, गर्दन, धड़ और अंगों में अकड़न पैदा कर सकता है। पीड़ितों की शुरुआत अक्सर पलकें झपकने से होती है। मायोटॉक्सिक वेनम में पेप्टाइड्स होते हैं जो मांसपेशियों को नष्ट कर देते हैं। नष्ट हुई मांसपेशी प्रोटीन रक्त प्रवाह में प्रवेश करती है। किडनी फिल्टर करने की कोशिश कर रही होती है और अंत में जंग प्रोटीन की अतिरिक्त मात्रा को फिल्टर करने में असमर्थ होने के कारण किडनी फेल हो जाती है। तो मायोटॉक्सिक वेनम में क्या होता है, किडनी फेल हो जाती है। ये मायोटॉक्सिक वेनम सी स्नैक्स समुद्री सांपों में पाया जाता है। साइकोटॉक्सिक वेनम, साइकोटॉक्सिक वेनम काटने की जगह के सेलुलर टिश्यू को प्रभावित करता है जो अक्सर आसपास के क्षेत्र में फैल जाता है। एंटीवेनम, सांप के काटने पर एंटीवेनम द्वारा प्रभावशाली ढंग से इलाज किया जाता है। एंटीवेनम कैसे बनाया जाता है? सबसे पहले सांप का जहर निकाला जाता है। इसके बाद इस जहर को थोड़ी मात्रा में घोड़े जैसे बड़े जानवर में इंजेक्ट किया जाता है और मात्रा धीरे धीरे बढ़ाई जाती है जब तक कि जानवर जहर के प्रति एंटीबॉडी विकसित नहीं कर लेता। एंटीबॉडी विकसित होने के बाद उस जानवर का ब्लड निकाला जाता है और एंटीबॉडी को केंद्रित किया जाता है। रक्त में से, ब्लड में से एंटीबॉडी निकाल ली जाती है ये यहाँ पर, और स्टोरेज के लिए उसको सुखाया जाता है।
SNAKE BITE कॉम्प्लिकेशन, क्या क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकती है जब कोई सांप काट लेता है? वेनम से ब्लीडिंग, किडनी फेलियर और सेवरेज एलर्जिक रिएक्शन और काटने वाली जगह के आसपास टिश्यूज़ और सांस लेने में समस्या हो सकती है। पूरे शरीर में मसल्स टिश्यूज़ का मरना शुरू हो जाता है और मृत मांसपेशियाँ कोशिकाएँ प्रोटीन को फिल्टर करने में असमर्थ हो जाती हैं और गुर्दा भी फेल हो सकता है। अदर कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या हो सकती हैं? शोक लग सकता है, रीनल फेलियर, गुर्दे फेल हो सकते हैं, मायोकार्डियल फेलियर, हृदयघात हो सकता है, शोक लंग्स, फेफड़ों में प्रॉब्लम आ सकती है और ब्लीडिंग, ब्लीडिंग हो सकती है। साइन एंड सिम्टम्स क्या क्या है सांप के काटने के? सांप के नुकीले फैंग्स के निशान, दो घाव की उपस्थिति, प्रजातियों के आधार पर दो घाव के बीच की दूरी आठ मीटर से चार सेंटीमीटर तक भिन्न होती है। केवल पचास प्रतिशत मामलों में जहर को काटने से इंजेक्ट किया जाता है। नब्बे प्रतिशत मामलों में मामूली दर्द और लाली होती है। ये साइट पर निर्भर करता है। जलन, दर्द, सूजन, ललिमा, फफोले का बनना, काटने की जगह से ब्लीडिंग, मांसपेशियों की जकड़न, उल्टी, देखने में परेशानी, अंगों में झंझनाहट और पसीना भी आ सकता है। ज़्यादातर काटने के निशान हाथों या बाहों पर मिलते हैं। काटने के बाद डर लगता है, दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है और बेहोशी महसूस होने लगती है। प्री hospital treatment, अस्पताल ले जाने से पूर्व क्या किया जा सकता है? मॉनिटर वाइटल साइन, उसके वाइटल साइन जो हो सकते हैं उसको मॉनिटर करेंगे, उसकी पल्स चेक करेंगे, बीपी देखेंगे और रेस्पिरेशन, यूरिन आउटपुट देखेंगे, ब्लीडिंग हो रही है नहीं चेक करेंगे, स्वेलिंग और वॉमिटिंग, मसल्स वीकनेस और ब्रेथलेसनेस, सांस आ रही है या नहीं, इससे रिलेटेड उसको प्री hospital treatment दिया जा सकता है। सांप का काटने पर क्या करें और क्या ना करें, क्या नहीं करना है? रोगी को इलाज के लिए किसी तांत्रिक या सपेरे के पास ना ले जाएं। घाव को मुंह से न चूसें, घाव को ना काटें, घाव के चारों ओर बंद ना बांधें, जो टॉनिकेट बांध देते हैं हम टाइट। घाव को नहीं जलाएं, जलाना नहीं है घाव को। कोई भी हर्बल पेस्ट ना लगाएं। सांप काटने के बाद क्या कर सकते हैं? जो भी इफेक्टेड, अ, बॉडी का अंग है उसको स्थिर रखें, बुनियादी प्राथमिक चिकित्सा लागू करें, घाव को साबुन और पानी से धोएं, रोगी को निकटतम अस्पताल ले जाएं जो टिटनेस टॉक्साइड और एंटीवेनम और आपातकालीन देखभाल प्रदान कर सके। So friend, thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट video में। Have a good luck.